क्या आप एक नए यूटीबर हो या भी पुराने यूटीबर हो और आप डेली यूटीब वीडियो बनाते हो तो आज मैं आपको बताऊंगा आप अगर आज तक ये वाली बात पता नहीं होंगी जैसे कि आप टाइटल और थमनेल देखे आपने मेरे वीडियो में एंटर किय आपको बताऊंगा तो आज मैं आपको बताऊंगा आप किस तरीके से नो कॉपीराइट वाला मुजिक वह सारे वीडियो में आपने यूटीब पे देखा होंगा कि किस तरीके से आपको पता चलने वाला है इसके लिए कोई भी हार्ड प्रोसेस नहीं है तो हेलो प्रेंट् आज का वीडियो बहुत ज्यादा इंट्रेस्टिंग होंगा इसलिए वीडियो भी न स्किप के आपको लास्त तक देखनी है तो चले चलते हम हमारी यूटीब में यूटीब में यूटीब पे जाने के बाद आपको सर्ज बार में एंसी यस सर्च करना है नो कॉपीराइट जांड्या आपको यूटीब में मिलने वाले अवले सांड्य देख सकते होंगे आपको सारे सांड्य मिल जाएंगे या अपको था मैंटस्थ और अपको क्या करना है वीडियो आपको ईडियो में डाउनलोड कर लेना MP3 में आपको easily download कर लेनी डाउनलोड करने के बाद आप इसको कोई भी anres करते होगी चाहिए आप काइद निमांस्टर करते हो पावर डाइरेक्टर करते हो तो कोई भी application आप यूज करते होंगे, उस application में आपको easily इसको background में यूज कर लिए जिस तरीके से आप यूज कर सकते हैं, आपको वहाँ पे option show होता होगा sound use का, वहासे आप इसे select करके, आप इसका sound level है, वो कम कर दीजे, मैं आपको यह वाली वी वीडियो बना दूँगा, कि आप किस तरीके से background में music लगा सकते हो, edit कर सकते हो, kindmaster के जरी, लेकिन ये music ताहम किस तरीके से download कर सकते है, no copyright sound, तो बहुत सारी आपने वीडियो देखी होंगी, तो आपको अगर मेरी वीडियो पसंद आई हो, easy और simple तरीके से मैंने आपको बताया किस तरीके से आप no copyright sound download कर सक सब्सक्राइब कर सकते हैं, thank you परवाजी